और एक बड़ी खबर आपको जम्मू कश्मीर के बारामूला से बता दें, जहां पर उरी मुठभेड़ में एक और आतंकवादी मारा गया। इस मुठभेड़ में अब तक 3 आतंकवादी मारे जा चुके हैं। फिलहाल इलाके में सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जम्मू कश्मीर के बारामूला से, जहां पर उरी मुठभेड़ में एक और आतंकवादी ढेर किया जा चुका है। लगातार भारतीय सेना की तरफ से ऑपरेशन चलाया जा रहा है और इसी बीच मुठभेड़ में अब तक 3 आतंकवादी मारे जा चुके हैं। इलाके में सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन जारी है। कुछ देर पहले की ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, यानी कि कुल मिलाकर 3 आतंकवादी जिन्हें अब तक ढेर किया जा चुका है। पिछले दिनों लगातार हमने देखा कि आखिर आतंकवादियों की तरफ से किस तरीके से लगातार जो है ये कोशिश की जा रही है कि हिंदुस्तान में घुसकर हिंदुस्तान की अमन शांति चैन को खराब किया जा सके, लेकिन इन सब के बीच में भारतीय सेना ने पूरी तरीके से मोर्चा संभाला हुआ। अनंतनाग से लेकर बारामूला तक की तस्वीरें आपके सामने हैं। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी रिफत हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। रिफत, क्या जानकारी, अभी क्या है हालात फिलहाल?
देखिए, 3 मिलिटेंट मारे गए हैं इस ऑपरेशन में। ये हथलंगा एरिया है, ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे पड़ता है। वहां पे इंफॉर्मेशन मिली थी आर्मी को कि वहां पे मिलिटेंट आ रहे हैं, घुसपैठ की कोशिश कर रहे हैं और उन पे फायरिंग की गई। 2 बॉडीज आर्मी ने एक ट्वीट किया और बताया 2 बॉडीज जो है वो रिट्रीव की गई हैं और एक बॉडी जो है वो उस कुछ पॉइंट पे है जहां पे बॉडी रिट्रीव करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन पाकिस्तान आर्मी का जो पोस्ट है वहां से फायर आ रहा है, यानी कि बॉडी रिकवर करने में थोड़ा सा वहां दिक्कत आ रही है क्योंकि वो पाकिस्तान पोस्ट के बिल्कुल करीब है। तो फिलहाल 3 मिलिटेंटों के मारे जाने की पुष्टि आर्मी और पुलिस ने कर दी है और ये ज्वाइंट ऑपरेशन था आर्मी का और इनपुट पुलिस का भी इसमें था। तो इस ज्वाइंट ऑपरेशन में 3 मिलिटेंट मारे गए हैं और दूसरी तरफ से जो अनंतनाग वाला ऑपरेशन है वो अभी भी जारी है।
रिफत, क्या समझा जाए, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कि चाहे रजौरी की बात करें, अनंतनाग, बारामूला, यहां पर एक्टिविटीज जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। जिस तरीके से भारत ने G20 का आयोजन हुआ था, पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है, इसी वजह से पाकिस्तान को इतनी दिक्कतें हो रही है।
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से आपने कहा कि एक्टिविटीज बढ़ गई हैं, हमको भी देखने को मिल रहा है, या तो इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स किए जा रहे हैं, कुछ इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट्स फॉइल किए जा रहे हैं और हो सकता है कि काफी सारे इन्फिल्ट्रेटर्स जो हैं अंदर आने में कामयाब हुए हों जो जंगलों में कहीं ना कहीं घूम रहे हैं, क्योंकि राजौरी और पुंछ का जो इन्फिल्ट्रेशन का रूट है ये हम देख रहे हैं पिछले 2 साल से इसी तरीके से वहां से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है।
जी
लेकिन जो
बिल्कुल रिफत, लेकिन पाकिस्तान को यह बात समझनी पड़ेगी कि भारतीय सेना ने पूरी तरीके से मोर्चा संभाला हुआ है और एक एक आतंकवादी को मारकर जो है उसे जहन्नुम पहुंचाया जाएगा। फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया रिफत तमाम जानकारी के लिए। लेकिन एक और बड़ी खबर आपको जम्मू कश्मीर के अनंतनाग से बता दें, यहां पर आतंकियों के खात्मे के लिए सुरक्षा बलों के जवान पिछले 4 दिनों से लगातार उन्होंने मोर्चा संभाला हुआ है। अनंतनाग के जंगलों में छिपे आतंकियों की तलाश लगातार जारी है। इन जंगलों में 2 से 3 आतंकियों के छिपे होने की जानकारी है। आतंकियों की तलाश के लिए ड्रोन तक की मदद ली जा रही है। जंगलों में छिपे आतंकियों को मार गिराने के लिए जवानों ने कार्रवाई शुरू कर दी है।
जवानों ने ड्रोन की मदद से आतंकियों के ठिकाने को विस्फोट कर उड़ा दिया, जिसकी तस्वीरें भी सामने आई है, जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। हालांकि इन तस्वीरों में एक आतंकी वहां से भागता हुआ साफ तौर पर दिखाई दिया। बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे रहे हैं। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर 4 दिनों से लगातार सर्च ऑपरेशन जारी है। लेकिन देखिए कितनी घनी पहाड़ियां ये है, घना जंगल, जिस वजह से भारतीय सेना को इस सर्च ऑपरेशन में दिक्कत आ रही है, लेकिन ड्रोन से हेलीकॉप्टर तक की मदद लगातार ली जा रही है।